वो न कागज रखता है न किताब रखता है फिर भी वो सारी दुनिया का हिसाब रखता है गीता में लिखा है परिवर्तन संसार का नियम है जिसे तुम मृत्यू समझते हो वही तुजीवन है एक छण में तुम करोड के स्वामी बन जाते हो और दूसरे ही शण में तुम दरित्र हो जाते हो मेरा तेरा अपना पराया छोटा बड़ा तुम सब छोड़ दो और सब के हो जाओ फिर देखना सब तुम्हारे हो जाएंगे और तुम सब के हो जाओगे भगवान स्रीकृष्ण से कितना कुछ छूटा, पहले मा छूटी फिर पिता छूटे, मेशोदा मा और नंद बाबा मिले, फिर वो भी छूटे, संगी साथी छूटे, राधा भी छूटी, गोकुल छूटा, फिर मतुरा भी छूटा, श्रीकृष्ण से चीवन भर कुछ न कुछ छूटता ही रहा, अगर कुछ नहीं छूटा, तो वो है उनका देवत्व, उनकी मुस्कान और उनकी सकारत्मक्ता, इतना सब होने के बाद भी भगवान स्रीकृष्ण दुख के नहीं, उस सब के प्रतीक है, सब कुछ छूटने पर भी, तो एक कैसे खुछ रह जा सकता है, ये श्रीकृष्ण से अच्छा कोई और सिखा ही नहीं सकता, दुख और सुख ये दोनों कुद्रत के उसूल है, ये प्रभु बस यही प्रात्ना है, दुख आए तो हिम्मत देना, और सुख आए तो नम्रता देना, डाली से अगर फूल तूट जाए तो उसे लगाया नहीं जा सकता, मगर डाली मजबूत हो तो उस पर नया फूल अवश्य खिल सकता है, इसी तरह हम जिन्दगी में खोईवे पलों को वापस नहीं ला सकते, लेकिन आने वाले पलों को हम खुब सुरत जरूर बना सकते हैं, विपत्या कैस कश्ट दायक होती ही है, अगर आप किसी दूसरे की विपत्ती में निश्वार्थ भाव से मदद करते हैं, तो निश्चित आपकी भी मदद के लिए कोई न कोई अवश्य सामने आएगा, यही प्रकर्ति का अटल नियम है जीवन में कभी भी आगे होने का घमन और पीछे होने का अफसोस नहीं करना चाहिए, क्यूंकि सेना के दल में खड़े, सैनिक को सेना प्रमुक पीछे मुण होने का आदेश देते ही, वो आगे खड़ा वेक्ती पीछे और पीछे खड़ा वेक्ती आगे हो जाता है इसी प्रकार इश्वर कब किसको पीछे मूने का आदेश दे ये कोई नहीं जानता इंसान घर बदलता है लिबास बदलता है और रिष्टे भी बदलता है दोस्त बदलता है फिर भी वो परेशान रहता है क्योंकि वो खुद को नहीं बदलता उप्रभर गालिम यही भूल करता रहा धूल चहरे पर थी पर वो आईना साफ करता रहा जिंदगी जीनी है तो तकलीफ तो होंगी ही वरना मरने के बाद तो जलने का ऐसास भी नहीं होता जब एक दर्वाजा बंध हो जाता है तो खुद्रत दूसरा दर्वाजा अपने आप खोल देती है पर हम अकसर बंध दर्वाजे को इतने अफसोस और निराशा से देखते रहते हैं कि हमें वो दर्वाजा दिखाई ही रही देता जो खुद्रत ने हमारे लिए खोला है रोजाना मंदिर जाना उत्तम है रोजाना जब करना भी उत्तम है रोजाना गीता पढ़ना भी उत्तम है लेकिन अपने अंदर जाग कर देखना कि इतना करने के बाद भी आपके अंदर कोई परिवर्तन हुआ क्या कुछ पराय अपने से लगने लगे है क्या प्रकर्ति की धीमी धीमी आवाज आपके मन को भाने लगे क्या कभी कभी बिना कारण आपकी आखे भर आती है क्या कभी कभी ऐसा लगता है कि पेड़ पौधे आपसे बाते करना चाहते है क्या कभी ऐसा लगता है खिलता वाफूल आपसे मिलना चाहता है जब आपको ऐसा लगने लगे कि आप अकेली नहीं पूरा ब्रह्मान आपके साथ है तो समझ जाना कि आप सही रहा पर है एक पंची जब घौसले की नीव लगता है तो कितनी मेलत से वो तिनका तिनका बटोड़ता है और खौसले तक ले जाकर उसका निर्मार करता है अपने बच्चों के लिए एक शुयक्षित खर का निर्माण करता है फिर जोर से आधी आती है और घौसले को तोड़ कर उसका तिंका तिंका बिखेर देती है लेकिन वो पक्षी रोता नहीं विलाप नहीं करता बिना किसे बिलम के वो अपने घौसले को फिर से बनाने की तैरी करता है और अपना घौसला फिर से तिंका तिंका जोर कर बनाता है हमें सीखना है उस बक्षी से कि बिना रुके बिना थके बिना हार माने प्रियास कैसे किया जा सकता है और प्रियास कैसे किया जा सकता है फिर मिलेंगे दोस्तों दूसरी वीडियो में दब तक अपना और अपनों का ख्याल रखना